नमो नमहा अध्यभवताम समेशाम जोत शास्तरानु रागिना चात्रानाम अध्यत्रिवर्गानाम श्रोत्रिवर्गानाम अस्याम इपाठशालायाम हार्दिकं स्वागतं वर्तते भोमित्रानी अत्र अधीत विशयह वर्तते ज्योतिश गनितम तत्र ज्योतिश गनितस्य वितिये पत्रे वितिये पाठे वयम अध्य अध्यनम विधास्यामह तत्र निर्धारितह ग्रंथाह वर्तते सिध्धांत शिरोमनही तस्य सिध्धांत शिरोमनेह ग्रंथस्य अयंगोल अध्यायह तस्य गोला ध्यायस्य वितीये पाठे निर्धारितह विशयह वर्तते द्वीव समुद्राणांच संस्थानम वस्तुतह जानंति भवंतह अयंग्षिधांत शिरोमनिनामकह गरंथह महत्यपूर्णह वर्तते तत्र विविधाह जोतिशास्त्रियाह विशयाह प्रतिपाधिताह संति परंतु निर्धारितस्य पाठस्य संति कानिचन उद्देश्यानी कानिच ततत उद्देश्यानी ती विचारया महा तरही अस्य पाठस्य निम्नलिखितानी उद्देश्यानी संति तत्र भूमेह भौगोलिक स्थितेह ज्ञानम छात्रेशु स्यात अयम प्रथमहा तत्र द्वीपपुरस्चरं समुद्रानाम स्फुट स्थितेह ज्ञानम स्यात अयम दितीहा तदनंतरं अक्षा ज्ञाने स्फुटाजारम छात्रा प्राप्नुबंती किंचा दिख्देशका ज्ञान विशये पी छात्रानांकरते सौ विध्यम्भ विश्यती। ज्ञान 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 विश्यती। गोलम शोतुम यदितव मतिही भासकरीय शनत्वम नो संक्षिप्तो नचबहु वृथा विस्तरह शास्त्रतत्वम लीला गम्यह सूललित पदह प्रश्नरम्य सयस्मात एवं तवत सूर्सिद्धांते सिद्धांत शिरोमणव सर्वत्र अयं विशयह विस्त्रत्तया प्राप्य तत्र पुरानानाम वर्णनम वर्तते तेशाम वर्णन विशयानाम वरनित विशयानाम आधारं विधाय अत्र अस्मिन पाठे रीपानाम समुद्रानाम वर्णनम सावयवह निर्दिष्टं वर्तते सावयविवित्ते सांगो पांग वर्णनम अत्रस्मा भिक्रियते पाठेस्मिन विविधानी पारिभाशिक पदानी संती तत्र प्रतमहा लंका प्रदेशः लंका नाम भू मध्य गत निरक्षदेशः जानंति भवंतह इह गोले जोति शास्त्रि परंपरायां लंका एव निरक्षदेशत्वेन कल्पितह वर्तते निरक्षः नाम यत्र यस्मिन देशे अक्षान्षस्य उत्पत्ति नभवती असव निरक्षदेशः एतेशू निरक्षदेशेशू लंका प्रमुखा वर्तते यतोही भास्कराचारियन उक्तम लंका कुमध्य यमकोटि रस्याह प्रागपस्चितम एवं प्रकारेन लंका म अध्ये वर्तते, किन्च लंका देशात एव सर्वेशाम ग्रह गरण पधति विशयानाम निरूपणं कृधम वर्तते, अपरह सुमेरुह अत्र जानन्ति भवंतह द्वव ध्रुव वर्तेते, एक हा कुमेरु संग्यकह, अपरह सुमेरु संग्यकह, गोल परंपरायाम उत्तर द्रुवे देवानाम वासह, दक्षन द्रुवे दैत्यानाम वासह, अत्र सुमेरु इत्युक्ते, देवन परवतह, देवानाम लिवासस्थानम सुमेरुहु। द्रुवे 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 केशाम द्वीपा नाम चर्चा, समुद्रा नाम चर्चा, नदी नाम चर्चा, परवता नाम चर्चा, विविधा नाम खंडा नाम चर्चा, वर्षा नाम चर्चा वर्थते अत्र विचारया महा भू में हिक्की द्रिशी अस्ती भू इत्युकते जोतिश शास्त्रे भूमिशब्देन विविधाह अर्थाह ग्रहियनते। भू अर्थात जोतिश शास्त्रे सरवेशाम ग्रहाणाम केंद्र भूता भू वर्थते। अस्य ब्रह्म्हांदस्य केंद्र रूपा इयं भू वर्थते। भूमेह चतुर दिक्षु ग्रहाणाम कक्षा आस्ति अतह इयम भू सर्वदा स्थिरायो वर्तते इदि जोति शास्तस्य मतमस्ति अस्याम भूमव कुत्र कस्य द्वीपस्य निवासह तत्र सब्तत द्वीपा वसुमतिही इति पुराण उक्तिही वर्तते अतह तेशाम सब्तत द्वीपानाम चर्चा अत्र वर्तते कुत्र चित चतुर द्वीपा वसुमतिही इत्यपि प्रवाणम अस्माभिही प्राप्यते अतह सप्तत द्वीपानाम चतुर द्वीपानाम द्वैविध्यम मतम वर्तते जोति शास्त्रे सप्तत द्वीपानाम ग्रहणम विहितमस्ति द्वीपानंतरं समुद्रानां चर्चा वर्तते थत्र चत्वारह समुद्राह संती तेशू चतुर्षू समुद्रेशू कष्चन लवन समुद्रहा कष्चन ख्षार समुद्रहा कष्चन दुग्ध समुद्रहा कष्चन जल समुद्रहा एवं विधाह चतुर विधाह समुद् तेशाम दयोर दयोर एकम एकम कस्चन देशह वर्तते अतहा तेशाम समुद्राणां चर्चा वर्तते। तदनंतरम परवतानाम निवेशह, तत्रमाल्यवान परवताह, गंधमादन परवताह, एवं प्रकारेन सप्त परवतानाम विविधानाम चर्चा अस्मिन पाठे विहतमस्ती। सरवापी गर्णा भूगोला ध्याया शिताईव वर्तते। यतोही दिखदेश काल वशा ज्याना भावात अस्माभी कस्यापी विशयास्य ज्यानम कर्तुम नशक्यते। अतह, एतेशाम चित्रोक्त विशयानाम ज्यानम अस्माभी सर्व प्रामुख्यन कर्यम कारियम। अतह, जोतेश शास्त्रे अयम महत्त पूर्णा पाठाह वर्तते। आचारिभास करेण सिध्धांत शिरोमने गोलाध्याये अत्र समेशाम दीपानाम, समुद्रानाम, नदीनाम, परवतानाम, खंडानाम, वर्शानाम, क्रमिकं चित्रनाम, क्रमिकं वर्णनाम विहितं। तद्यता प्रश्ण्त भवंतह, श्लोका वर्तते प्रतिपादितह, लंका कुमध्ये यमकोटि रस्याह, प्राक पश्चिमे रोमक पत्तनंच, अधस्ततह, सिध्ध पुरं सुमेरुहू, सौम्ये थयाम्ये वडवा नलस्च, कुवृत्त पादान तरितानी तानी, स्थानान शडगोल विदो वदंति, वसंति मेरवू, सुरसिध संगाह, अउरुवेच सर्वे, नरकाह सदैत्याह, योयत्रतिष्ठत्यवनी तलस्थं, आत्मानमस्याह, उपरिस्थितंच, समन्यतेतह, कुचतुर्थ संस्था, मिथस्चये, तिर्यगमा मनंति, अत्र अधाशिरस्काह, कुदलांतरस्थाह, छाया मनुष्या, इवनीरतीरे, अनाकुलास्तिरी यगधस्थितास्च, तिष्ठम्ति तेतत्रवयं यथात्र, अत्र श्लोकानाम कश्चन ताटपरियह अस्ति, अत्र एक ऐकम श्लोकाह व्याक्षायते, लंका कुमध्ये यमक कोटी रस्याह, प्राक पश्ची में रोमक पत्तनंचा, मित्राणी, कस्मिन अभी गोले, शस्ट्र त्रिषत पदानाम, अन्शानाम, विभागह वर्तते, अत्हा भूमव, गोली पदार्थे, कुत्रापी अस्माभी तस्य केंद्रम कलपईतुं शक्यते, अत्हा भूमेह अत्यभागे लंका कलपिता वर्तते, अस्याह, लंकायाह, प्राक दिशी, अर्थात नवत्यन्ष पूर्वे, यमकोटी पूरं वर्तते, रोमक पत्तनंचा, पश्चिम दिशी नवत्यन्षे वर्तते, कींचा, अधाह, नवत्यन्षे, सिध्ध पुरं, अर्थात लंका अशीत तित्तर शतांशे सिद्ध पुरस्य स्थित ही वर्तते सौम्ये उत्तर दिशी ही सुमेरुहु याम्ये दक्षन दिशीच वडवानल पुरं वर्तते इति भासकराचारी अस्य प्रथव मतं। सर्वेशाम लोकानाम स्थित ही कुवरित्त पादाम तैतानी भूगोलस्य चतुर्थ भागान तैतानी तानी पुरस्थानानी शडगोल अज्याह बदंती शडगोल विदो बदंती अर्थात अस्मिन गोले चतुरनाम स्थानानाम सौम्य याम्य ध्रोयोह वरनाम विधाय शड अवयवानाम चर्चा वरतते इत्येव अस्माकम आचार्यानाम अभिमतम वरतते। किन्च वसंती निवसंती मेरव सुरसिद्ध संगाह इति वचनेन देवसिद्ध पुरुषानाम समुह अउर्वे तद विपरीतं दक्षद्रुवे सरवे नरकाह सदैत्याह दैत्य सहितास्य सरवेपी पुरानोक्त नरकाह संती योतत्र भूगोल पादे तिष्ठती अवनीम प्रिधवीम तलस्थाम स्वस्य अधा मन्यते आत्मानम अस्याह भूमेह उपईस्थितंच मन्यते अतह कुचा तुर्थ संस्थाह भूगोल पादे स्थिताह मिधाह परस्परम तिरियागिव आमनंती चिंतयंती इति विचारह कथम चेत अधा शिरसकाह कुदलांतरस्थाह भूबरत पादस्थाह चाया मनुष्याह इवनीर तीरे तड़ाग तटे श्थितस्य जले चाया पुरुषईव अर्थात यथा कश्चन व्यक्ति ही जलस्य बही ही जलबिंबे जलचायायाम स्वकियं बिंबं विपरीतं पश्यती परंतु तक बिंबीय पुरुषः अपी अना कुलह स्थिर चित्ते न तत्रतिष्ठितह वर्तते किंच स्थिर चित्ते न अस्मिन विभागे पुरुषः वर्तते अता उभयत्रा पिकाचित समस्या नभवती इतिकृत्वा एव मेवस्थितही अस्मिन गोले वर्तते सरवे जनाह यत्रतिष्ठंती स्वकियं स्थानम तत्टर केंद्रे एव आमनंती अतः सरवत्र इयं समस्या विजित्रतया समायाती परंतु अत्र ताध्रशी समस्या नभवती याद्रशी समस्या प्रतियते अतहा अर्था किम्भवती भूमेह परिधव चत्त्वारी पुरानी संती लंका भूमेह मध्यभागे वर्तते ततह पूरुदिशी यमकोटी पुरं पश्चिमे रोमक पुरं लंका तहा अधा दिशी उत्तर दिशी सुमेरुह सिध्ध पुरंच ततहा दक्षिने वडवानलह उत्तरदिशी सुमेरव देवाह सिद्धास्च निवसंती, तथै वग दक्षिन ध्रुवे सर्वेपी पुराणोक्त नरकाह दैते यसहिताह स्थिताह संती, अतहा भूमेह पैधव एतेशू पुरेशू जनाह परस्परम अधस्षिरस्काह तिष्ठंती, यथा जले मनुजच्हाया तिरियक स्थिता भवती, एते आत्मानम भूमु उपरी स्थिताह चिन्त यंती, अन्यान अधा किन्तु एते तिरियक स्थिताह पवन्ती, अनेन प्रकारेन छेत्र रीत्या भवत्भीही तरष्टुम शक्यते यद उपरी उत्तर ध्रुवह वर्तते अधस्थाने दक्षण ध्रुवह वर्तते, एक कत्त्र बाम भागे यमकोट ही वर्तते, अपर अत्र दक्षण भागे रोमक पत्तरम अस्ती, निरक्ष देशे लंका स्थानम वर्तते, सौम्य याम्य ध्रुवयोह अपिन निरशनम अत्र अस्मिन छेत्रे सरलतया कृतम अस्त तदन अंतरम भूगोली ये विशयानाम निरूपणा नंतरम द्वीपे द्वीपानाम समुद्रानाम चस्थिति निरूपिता वर्दते। यतो ही कस्पिन्स्चित विद्वीपे विधानाम विशयानाम भौगोली के छेत्राणाम सन्निवेशा वर्दते अतह तस्यस्थिति ही तेशाम वर्णनम कृतम आचार्येन भास करेन तदुक्तम तेन भूमे रर्धम छार सिंधो उर्धक्स्थम जम्बु द्वीपम प्राहु राचार्य वर्याह अर्धे न्यस्मिन द्वीप शटकस्य याम्ये छारक्षी राध्यम्बु दीनाम निवेशा लवन जलधि रादव दुग्ध सिंधुस्च तस्मात अमृत ममृत रश्मिही श्रीष्च यस्मात भभूवा महित चरणा पदमहा पदमजन्मादी देवई वसति सकल वासो वासु देवस्च यत्र दधनों घृतस्येक शुरसस्य तस्मान मध्यस्य चस्वादु जलस्य चांत्यह स्वादु दकांतर वडवान लोसव पाताल लोकाह पृतवी पुटाने चंचत फडा मनिगणां शुक्रत प्रकाशा एतेशुसा सुरगणा फणिनो वसंती दिव्यंति दिव्य रमनी रमनी देहाई ही सिध्धास्य तत्र चलसत कनकावभास ही शाकम ततहशाल मलमत्र कौशम क्रौंचम्च गोमे रकपुषकरेच द्वयोर द्वयोर अंतरमेकमेकम समुद्रयोर द्वीप मुदाहरंती अर्थात कथम तेशाम समेशाम चर्चा वर्थते यद भूगोलस्य अर्धभागे क्षारसिंधो उधक्स्थम उत्तरभागे जंबद्वीपम आचारेवरियाह प्राहु हुँ अर्थात आचारेही निगदितम अर्धे निस्मिन अन्यस्मिन अर्धभागे द्वीपशटकस्य याम्ये दक्षिने क्षारक्षीराद्यम्बुधीनाम समुद्राणाम निवेशावर्तते किंच लवन जलधिरादव शारसिंधो रग्रे दुग्ध सिंधु तसमात अमृतम अमृतरश्मिही चंद्रह श्रीष्च श्रीत युक्ते लक्ष्मीश्च बभु अर्थात ततहतस्य उत्पत्तिही लक्ष्मियाह उत्पत्तिही तसमात एव समुद्रस्थानाज महित चरण पद्मह पद्म जन्मादि देवईही अर्थात ब्रह्मादि देवईही सह सकलवासह परब्रह्मः वसदे दधनो गृतस्य इक्षुरसस्य तसमात अग्रे मध्यस्यच स्वादु जलस्यच एते आहत्य सप्त सागराह संधी स्वादु दकांतर वडवानलोसो अर्थात अयम वडवानलह स्वादु जलसागरस्य अंतर नहितह वरतते प्रिथिदी पुटानी भूमे रंतर नहिताह पाताल लोकाह संती तत्र चंचत फणा मनि गणान शुक्रत प्रकाशाह चंचलाह फण मनि गणाह अर्थात फणिन मनयह येशाम तेशाम गणाह तस्मात उत्पत्ते ही प्रकाश मन्मिल्धै ही पाताल लोकह तत्र वरतते तस्मिन पाताल लोके फणिनह नागाह सासुर गणाह वसंती तत्र लसत कनकाव भास इत्युक्ते स्वर्नकांत युक्ते ही दिव्य रमनी दैवयुवत्य हा रमनी देहाई ही देवाह सिध्धास्च तत्र दीव्यंती कामक्रीडाम कुर्वंती रमंती तत्र शाकं शाल्मलं क्रौशं क्रौंचंच गोबेद पुषकरंच पूर्वोक्त द द्वयोह द्वयोह समुद्रयोह मध्ये एकम एकम एते सप्तद्वीपाह संती ति आध्याह उदाह रंदी तत्र एवं जंबु सहिताह एते सब्तत द्रीपाह छेत्रे यदि प्रदरश्यंते तरी पश्चंत भवंतह कथं शाकत द्रीपह अध्ये वर्तते तस्मिन शाकत द्रीपे बाम भागतह दक्षिन भाग परियंतं क्रमेन पुष्कर स्वादु जलाज आरभ्य कौशं परियंतं स सरवेशां वरणं चित्रणं अस्मिन बर्तते। तत्र तेशु समहा सागरानां द्वीपानां चर्चापी बर्तते। भारत वर्षमिदं युदगस्मात किन्नर वर्षमतो हरी वर्षम सिध्ध पुराच तथा कुरु तस्मात विद्धि हिरन्मय रम्यक वर्षे। माल्य वांश्ययमकोटि पत्तनाप रोमकाच्यकिल गंध मादनह नील शैल निशधावधीच तावंतराल मनयोरिला वृतं। माल्य वज जलधि मध्य वरतियत तत्तु भद्र तुरगं जगुर बुधाह गंध शैल जलराशि मध्यगं केतु मालक मिलाक लाविदह। निशध नील सुगंध सुमाल्य कै रलमिला वृतं मा वृतं मा वभव। अमर केलि कुलाय समा कुलं रुचिरकांचन चित्रमही तलं। अनेन प्रकारेन अत्र आचारियन परवत निवेश पुरस्तरम नवखंडानाम चर्चाविहिता तत्र भुगोलस्य उत्तरार्धे जंबुद्धीपंवर्तते तत्र तस्य क्षीरसागरस्य संधिही निरक्षदेश उच्यते तत्र चत्त्वारी पुराणी लंका यमकोटी गोमक सिध्ध पुराणी च भूपरिदे चतुर्थान शांतराणी कषितानी संती तेप्यह उत्तर दिक्स्था मेरु इति प्रथितह लंकायाह उत्तरस्था हिमगिरिह परवतह पूर्वतह पश्चात सागर परियंतम विस्तिरदह वर्तते अस्य उत्तरे हेमकूटह यस्य स उत्तरस्थाह निशध गिरिह वर्तते तत्र एतेशाम गिरीणाम मध्ये द्रोणी देशह वर्ष संध्यकह वर्तते तत्रा प्यादू भारत वर्षम तदुत्तरतो किन्नर वर्षम तदनुत्तरतो हरी वर्षम तदुत्तरता विभिहाराम वर्षानाम तरचा वर्ततते एव अमेव सिद्धपुरात उत्तरतो श्रेंगवान गिरिही ततह श्वेदा गिरिही ततस्च नील गिरिही स्थितह वर्तते। एशाम अपि विस्ताराह समुद्र परियंतम एतेशाम विस्ताराह वर्तते। एतेशाम अंतरत्वे कुरुवर्षम, हिरण्यमय वर्षम, रम्यक वर्षम चास्ती यम कोटिपुराग उत्तरतो माल्यवान गिरिही यह निशधनीलयोह परियंतम विस्तेदम वर्थते अस्य समुद्रस्य चमध्य भद्राश वर्षम समाहितं वर्तते इति प्रोक्तमस्ते रोमकाद उत्तरतो गंधमादनह तस्य जलधेश चमध्य केतुमालह वर्तते इत्तम निशधनील माल्यवत गंधमादन अईरावत इलावरतानी नवखंडानी स्वर्ग भूमिरती उच्यंदे यत्रच देवाह दीव्यंदी भूगोले मेरोह मुख्यम स्थानम वरिवर्ती यतोही मेरु वशादेव सर्वेशाम द्वीपानाम खंडानाम समुद्रानाम चर्चा निर्धारणम स्थानदधारणम असनाभे करतुम शक्यते अतहा मेरोह स्थितिही कीद्रशी वर्तते इती विचारह आचारियन यताविहितहा तद वर्तते इहाही मेरु गिरिही किलमध्यगहा कनक रत्नमयस्त्रिदशालयहा दुरहिन जन्मकु पद्मजकर्णी केतिच पुराण विदो मुमवर्नयन विशकुम्भ शैलाह खलुमंदरोस्य सुगंध शैलो विपुलह सुपार्श्वह तेशुक्रमात संतिचकेतु विक्षाह कदंब जंबु वटपिप्पलाख्याह जंबु फला मलगलत रसतह प्रवृत्ता जंबु नदी रसयुता मृदभुत्सवरणं जांबु नदम हितदतह सुरसिद्ध संगाह सश्वत्पिबंत्यमृतपान परांग मुखास्तं किंच वनम् तथा चैत्रडथं विचित्रं त्वेश्वप्सरो नंदननन्द नंच धृत्याध्ययं यद्धिकृत्सुराणां भ्राजिष्नु वैब्राजमिति प्रसिद्धं संराय सिथैत स्वरूरं च मानसं महाहरदं स्वेत जलं यथाक्रमं सरह सुरामारवश्रमालसाह सुराह रमंते जलकेली लालसाह किन्च सदरत्नकांचनमयं शिखरत्रयंच मेरव मुरारिक पुरारी पुराणी तेशु तेशामधह सतमख ज्वलनांत काराम रक्षोम्भुपा निलशशीष पुराणी चाष्टवु अस्य आशयह वर्थते यत इला वृत्ते मध्ये स्वरनमयह स्वरनरत्नमयह करणीकारह मेरुहू देवानां अलयह वर्थते और थाथ सुमेरुह वर्थते तस्य मेरोहो शिखरत्रयम विध्यते तत्र ब्रह्म्ह विष्णु वहेशानाम स्थानमस्ति तेशाम पुराणिसंति इति पुराण विदह व्यासादयह महर्शयह वजंति दुरुहिनम नाम विष्णोह नाभिकमलं तद रूपी पृथवी पदमं ब्रह्मन इत्यतह सर्ग काले पृथवी पदमकर निकायां ब्रह्मस्तिता भवती ती अस्माभिवक्तु शक्यते शिखराणाम अधह समंतात इंद्रादी लोक पालाणाम पुराणे संधी मेरूं परितह आधार भूताह यमकोटेह दिशी मंदर सुगंध विपुल सुपार्श्वाह परवताह संती यत्र मदंब जंबु विट्ट पिपलाह ध्वजवरिक्षाह संती एवं मंदरे कदंब पिप्षाह चैत्रडथं इत्यादेह विविधाह विश्याह संती तत्र सुगंधे पुनह नंदनवनं अपसराणा मानंद दायकं महानसरंस्च सरह वरिवर्ती विपु पुरानोक तदिग्पालानाम एतेशाम सर्वेशाम विशयानाम यदी स्वरुपडम चित्रनं अस्माभी करियते तरही पश्यंतुभवणता आतर मध्यसंपाताद पूर्वदिशी पश्यमदिशी उत्तर इशानवायब्यदिशी सर्वासू दिशादिक्षू अस्माभी तर निर्धारणम करतुम शक्यते, यथा अग्रेग अच्छाम अस्चेत, तर ही एतेशाम, समेशाम, द्वीपानाम, वर्णना नंतरम, तेशाम, स्थिती वर्णनाम तत्र कृतम अस्थी, थत्र नरिड़ती कोने, आजने कोने, इशान कोने, वायविकोने, सर्वत्र, सर्वेशु कोनेशु, भिन्ना नाम, भिन्ना नाम, देवा नाम, स्थाना नाम चे निवेशह कृतःहवर्थते। अथ गंगायाह बरणन तदनंतरं कृतं तत्र उक्तम आचारियन या मेरू विष्टुपदात पतिता सती चतुर्धा विभक्ता भवती या भद्राश्व वर्षे सीता भारत वर्षे अलकरंदा देवनदी मृत्युलोकात आगताईयं जीवानाम उर्धो गति दायनी वर्तते कथंचेत अस्याह जलं पीत्वास प्रिष्ट्वास नात्वावा परंगतिम लवते नरहा अतह नरके गताह पित्रिगणाह यम अबंधात मुक्ताह भवंती इत्थम यम गंगायाह वर्णनं अनेन प्रकारेन आचारियन कृतं ततस्च भारते केशाम खंडानाम निवेश व परण वन्यद गभस्तिमद तस्च कुमारिक आख्यं नागंच सौम्यमिह वारुन मंत्य खंडं गांधर्व संग्यमित्च भारत वर्ष मध्ये वर्ण्यावस्थिति हैव कुमारिक आख्ये शेशेशु तांत जनाना निवसंति सर्वे माहेंद्र शुक्तिमलयक्ष परिया सहिय सविंध्य इह सप्त कुला अचलाख्या एवं प्रकारेन भारत वर्ष नवखंडानाम चर्चा वर्तते आइंद्र कशेरु ताम्र गभस्ति कुमारिका नाग सम्याद यह संति नवखंडानी तत्र शेशेशु नीश जात यह निवसंति पुनस्च सप्त अचलाह माहें वं और शुक्ति मलया रिक्ष परियात्रा सहिया विंध्यास मंति यह संति इथम सरवेशां विशयाना मद्ययन भावगोली के चर्चा अत्रप्राप्यते सारांश्तया इदम वक्तम शक्यते यत अस्मिन भूगोले द्वीपानाम, खंडानाम, वर्षानाम, समुद्रानाम श्तिती वर्तते भूमेह परधुचत्वारी पुराणी यमकोटी वाडवानल रोमगपत्ता सिद्ध पुराणीं मध्येच लंका वर्तते भूमोगोले मनुजाह परस्पाम अधाशिरस्काह स्तिताह संती सब्त साहगराह क्षीर दधी छार घृत एक्षु मध्य स्वादुजर युकताह सब्त द्वीपाह सब्त परवताह तेशाम सर्वेशाम वर्णानाम परवतानाम व्रिक्षानाम नदीनाम तेशाम चतुर दिक् द्रोनी भारत किन्नर हरी कुरु हिरन्य मय रंयक भद्राश्व केतु माला नाम निवेशवा परितहा अनिष्ट नगराणी अमरावती, तेजोवती, सैयमिनी, कृष्टांगना शद्धावती, त्यादी नाम दीपा नामचर्चा, स्थाना नामचर्चा, भारतवर्षिया ना बिस्तारेन भितास्ती अन्तेच गंधर्वखन्णाने सप्त अचलाह माहेंदर शुकति मलय रिक्षपारियात्र सहीय बिंध्या चलास्य संधी इथं अस्य गोलाध्याय अस्य पाथास्य संपूर्धी जायते अनेन प्रकारेन शर्वेशाम विशयानाउं विन्यासह असमिनध धन्यवाद हो